हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर आज एक इंपॉर्टेंट वीडियो में लेकर आया हूँ आप सभी के लिए, आईटीआई वालों के लिए। दोस्तों यहाँ पर बहुत ही बुरी खबर मान सकते हो आप, 9000 से ज़्यादा पद है वो दोस्तों यहाँ पर समाप्त कर दिए गए हैं। किस डिपार्टमेंट के किस पदों की दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ तो बताता हूँ आज वीडियो में। और टेंथ ट्वेल्थ के भी पद आते थे इसके अंदर, और तिरानवे सौ पद दोस्तों यहाँ पर ख़त्म कर दिए गए हैं। और यहाँ पर तेरह हज़ार एक सौ सत्तावन पद फिलहाल खाली थे, जिसमें से तिरानवे सौ रद्द कर दिए गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करके ऑल पर क्लिक जरूर कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ही वैकेंसी की अपडेट भी आपको मिलती रहे। तो दोस्तों आज लगभग काफ़ी अखबारों में यहाँ पर ये अपडेट आई है, देख सकते हो। एम ई एस, सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ, मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस जो होती है, जिसको आर्मी के अंडर में ही आती है, उसकी वैकेंसी जिसने दोस्तों 2015 से पहले आईटीआई की होगी उसको पता है। 2016-17 तक दोस्तों वैकेंसीज एमईएस की आती थी, ऑफलाइन फॉर्म आते थे एमईएस के, 100, 150, 200, इतनी इतनी वैकेंसीज आती थी मेस की, मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस की। तो दोस्तों उसकी यहाँ पर बात की जा रही है। यहाँ पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की मंजूरी, नई दिल्ली पत्रिका। रक्षा मंत्रालय ने एक बहुत बड़ा फैसला लेते हुए मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस एमईएस के तिरानवे सौ से भी अधिक पदों को समाप्त करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सैन्य क्षमता बढ़ाने एवं रक्षा को संतुलित करने के लिए बनी ले जनरल सेक्रेटरी समिति की सिफारिशों को हरी झंडी दे दी है। एमईएस में इंडस्ट्रियल और बेसिक वर्कफोर्स के तिरानवे सौ चार पदों को समाप्त कर दिया जाएगा। रक्षा मंत्रालय ने अपने बयान में कहा कि सीमित समिति की सिफारिश को ध्यान में रखकर ये निर्णय लिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो ऊपर नाम है, यहाँ पर उन्होंने ये समिति ने ये फैसला दिया था कि इतने पदों को समाप्त कर दिया जाए, क्योंकि ये यहाँ पर इसकी बजाय इससे बाहर से ठेकेदारी के थ्रू ये कार कार्य करवाया जाए। जैसे एमईएस के अंदर, अंदर दोस्तों आईटीआई वालों की वैकेंसी आती थी, मेरे साथ ही काफ़ी लड़के यहाँ पर इसमें काम भी कर रहे हैं, जो कि दोस्तों आपको पता होगा मिलिट्री इंजीनियर जैसे इलेक्ट्रीशियन है तो यहाँ पर क्वार्टर्स का रिपेयरिंग या फिर जो भी एमईएस आपका एक अलग ही डिपार्टमेंट था जिसकी ऑफलाइन वैकेंसीज आती थी। तो तीनों अखबारों की मैं एक और कटिंग आपको दिखाता हूँ कि क्या उसके अंदर अपडेट दिया गया है। तो ये दोस्तों एक दूसरे अखबार की अपडेट है। राजनाथ ने मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में तिरानवे से चार पद खत्म करने को मंजूरी दी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने गुरुवार को मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस एमईएस तिरानवे सौ चार पदों को खत्म करने की मंजूरी दी है। यह सैन्य बलों की बलों की क्षमता बढ़ाने और रक्षा खर्च को पुनः संतुलित करने की प्रक्रिया के तहत लिया गया फैसला है। अधिकारियों ने कहा कि ये पद पिछले तीन साल से रिक्त पड़े हैं। मैं मैंने जैसे कि आपको बताया कि 2017 और 16 के समथिंग वैकेंसीज आती थी एमईएस के अंदर, उसके बाद से कोई वैकेंसी नहीं आई है, रिक्त पड़े हैं। लिहाजा इस फैसले से किसी की नौकरी नहीं जाएगी, यानी कि जो सर्विस कर रहे हैं उनको बाहर नहीं किया जा रहा है। जो वैकेंसी रिक्त थी वो पद दोस्तों यहाँ पर हटाए जा रहे हैं। तो ये काफ़ी डिफेक्ट इफेक्ट डालेगा दोस्तों आईटीआई वालों के लिए, रोज़गार के लिए काफ़ी बड़ा योगदान है एमईएस का। एमईएस भारतीय सेना की इंजीनियरिंग कोर के तहत काम करने वाले प्रमुख निर्माण इकाई है। यह भारत की सबसे बड़ी निर्माण एजेंसी जिसका सालाना बजट तेरह हज़ार करोड़ रुपए है। यह फैसला लेफ्टिनेंट जनरल डीबी शेकटकर सेवानिवृत्त की अध्यक्षता वाली समिति द्वारा दिए गए सुझावों के बाद लिया गया है। रक्षा मंत्रालय के एक प्रवक्ता ने कहा, एमईएस में मूल और औद्योगिक कर्मचारी की तेरह हज़ार एक सौ सत्तावन रिक्तियों में से तिरानवे सौ चार पदों को खत्म करने के प्रस्ताव को रक्षा मंत्री ने मंजूरी दे दी है। उन्होंने कहा कि यह फैसला यहाँ पर शेकटकर समिति की सिफारिशें और एमईएस के मुख्य इंजीनियरिंग के प्रस्ताव के आधार पर लिया गया है। अधिकारी ने कहा कि समिति की सिफारिशों में नागरिक कार्यबल का ढांचा इस तरह से तैयार करना भी शामिल था, जिसमें एमईएस का काम आंशिक रूप से विभागीय कर्मचारी द्वारा किया जाए और अन्य कार्यों के लिए बाहर की सेवाएँ ली जाए। यानी कि जो आपका थोड़ा सा जो आंशिक काम है वो यहाँ पर डिपार्टमेंट करेगा, बाकी आपका बाहर की सर्विस ली जाए। उच्च स्तरीय समिति की सिफारिशों का उद्देश्य एमईएस को कम कार्यबल के साथ प्रभावी संगठन बनाना है, ताकि आने वाले समय में यह पेचीदा मसलों से प्रभावी और कम खर्चीले तरीकों से निपट सके। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर तेरह हज़ार एक सौ सत्तावन रिक्त वैकेंसीज थी, दो तीन तीन साल से कोई भी वैकेंसीज नहीं आई है एमईएस के अंदर। और एक और अखबार की अपडेट है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये दोस्तों जागरण की देख सकते हो, दैनिक जागरण की यहाँ पर है, सेना की इंजीनियरिंग सेवा में तिरानवे सौ पदों को रक्षा मंत्रालय ने किया खत्म, तेरह हज़ार एक सौ सत्तावन पद हैं दोस्तों। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इन पदों को समाप्त करने के फैसले को दी मंजूरी। रक्षा बजट के संतुलन एवं सशस्त्र सेनाओं पर बढ़े हुए बोझ को कम करने के लिए यहाँ पर ये दोस्तों जो पैसे आपका बजट के लिए यहाँ पर की गई है, कम पर मगर प्रभावी कार्यकाल के सारी चुनौतियों के निपटने के सक्षम है एमईएस। तो यहाँ पर ये अपडेट है, रक्षा मंत्रालय ने बड़ा फैसला करते हुए तिरानवे सौ से अधिक पदों को समाप्त करना मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस एमईएस के पदों को संख्या में भारी कटौती के प्रस्ताव को मोहर लगा दी है। गैर जरूरी सैन्य खर्च कम करने में कमी लाने की रक्षा मंत्रालय की नीति के तहत बड़ी संख्या में पदों को समाप्त करने का यह फैसला लिया गया है। रक्षा मंत्रालय के आधिकारिक बयान जारी कर इस बड़े फैसले का ऐलान किया। यह बयान में कहा गया कि राजनाथ सिंह ने एमईएस के कुल तिरानवे सौ चार पदों को समाप्त करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसमें अधिकतर एमईएस के बेसिक और औद्योगिक इकाइयों से जुड़े कर्मचारियों के पदों को समाप्त किया गया है। रक्षा मंत्रालय के अनुसार इन पदों को समाप्त करने का फैसला लेफ्टिनेंट जनरल ये जो समिति है, इस समिति के कहने पर लिया गया है। दोस्तों इंजीनियरिंग सर्विस के इन पदों को खत्म किए जाने से वाजिब ठहराते हुए रक्षा मंत्रालय ने कहा कि समिति इसके असैनिक कर्मचारियों के पुनर्गठन की रूपरेखा सुझाई थी। पुनर्गठन इस तरीके से होना है कि एमईएस का कुछ काम विभाग की ओर से नियुक्त स्टाफ करेंगे और बाकी जरूरत आउटसोर्सिंग से पूरी की जाएगी। रक्षा मंत्रालय के अनुसार एमईएस इंजीनियरिंग इन चीफ के प्रस्तावों में के अनुरूप सेक्टर समिति ने मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस के कुल तेरह हज़ार एक सौ सत्तावन पदों में से तिरानवे सौ चार पदों को समाप्त करने का प्रस्ताव पर रक्षा मंत्रालय ने मोहर लगा दी है। इस फैसले को सही ठहराते हुए कहा कि पहले से कम मगर प्रभावी कार्यबल के सहारे रियायती खर्च एमईएस भविष्य को जटिल चुनौतियों का सामना करना के लिए पूरी तरह से सक्षम है। तो यहाँ पर ये दोस्तों बहुत ही मतलब बुरी खबर मानता हूँ आईटीआई वालों के लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी थी दोस्तों, जो कि यहाँ पर अब नहीं आने वाली हैं। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी हेल्पफुल तो जैसे कोई इन्फॉर्मेशन आएगी इसमें नई वैकेंसी की तो ज़रूर आपके साथ शेयर की जाएगी। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा।